आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Puri chat की रेसिपी। इसके लिए मैंने पूरियों को घर पे ही फ्राई करके निकाला है। साथ ही मैंने रखा अनार का दाना, काला नमक, कैच का चाट मसाला, सेव और छोले मैंने घर पे बनाए हैं गर्मा गर्म छोले हैं, दही, इमली का पानी और थोड़े से मैंने टमाटर, प्याज, हरी मिर्च और धनिया की पत्ती को भी काट लिया है। तो चलिए मैं चाट बनाना शुरू करती हूँ। तो सारी पूरियों को मैं इस तरह से तोड़ लूँगी। उसके बाद मैं चम्मच से एक एक चम्मच करके छोले को पूड़ी के अंदर डाल दूँगी। तो इस तरह से मैं सारे छोले को पूड़ियों में डाल दूँगी। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी दही। दही में मैंने एक चम्मच चीनी डालकर इसे अच्छे से फेंट लिया था। तो चम्मच से मैं दही को ऊपर से डाल देती हूँ। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी कटे हुए प्याज को। तो प्याज को मैंने डाल दिया है। अब मैं डालूँगी कटे हुए टमाटर को। तो हमारा चटपटा सा चाट बन रहा है। टमाटर को भी मैंने डाल दिया है। और अब मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्च। तो जिसे हरी मिर्च पसंद है वो डालें और नहीं पसंद है तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं ऊपर से छिड़क दूँगी थोड़ा सा काला नमक टेस्ट के लिए। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी बिल्कुल बारीक चाट वाला सेव। तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी कैच का चाट मसाला। और अब मैं डाल दूँगी इसमें अनार के दाने। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी इमली का पानी। अब मैं इसमें डाल दूँगी बारीक बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती को। अगर धनिया की पत्ती पसंद ना हो तो इसे भी स्किप कर सकते हैं। उसके बाद फिर से मैंने इसमें डाला है दही।
तो इस तरह से बन करके तैयार है मेरी dahi wali Puri chat की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार की ये रेसिपी लगती है और घर पे इसे बनाना भी बहुत आसान है। आपको मेरी पूरी वाली dahichat की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा।